हलो दोस्तों आप सब का स्वागत है हमारे चैनल में आज मैं आपको बताने वाली हूँ सावली स्कीन को दो मिनट में गोरा करने का अचुक घरे लू नुसका आए जान लेते हैं इसके बारे में कि कैसे आप घर में ही अपने चैरे को निखार सकते हैं आज कल की भागत और भरे जिंदिगी से हमारे स्कीन काली वसावली होती जा रही है जिससे हम काफी परिशान रहते हैं और स्कीन को सुंदर करने के लिए बाजार से महेंगे महेंगे प्रोडक्ट्स खरीते हैं लेकिन बाजार के ये प्रोड़क्ट्स केमिकल युक्त होने के कारण हमारे स्किन को काफ़े नुकसान पहुचाते हैं जिससे हमारे स्किन डैमेज भी हो जाती है और साथ में स्कीन की गलो भी खत्म हो जाती है लेकिन अब परिशान होने की कोई भी जरूरत नहीं है तो कि आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे नुस्किल लेके आई हूँ जिसे आप अपने स्कीन को बहुत ही सुन्दर बना सकती है वो भी अपने घर पे तो यह जान लेता है कि कैसे आप अपने सामले रंग को गोरा बना सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए चावल का आटा, मैदा, शहद और कच्चा दूद अब आपको क्या करना है एक कटोरे में दो चम्मच चावल का आटा, दो चम्मच मैदा, एक चम्मच शहद और थोड़ा सा कच्चा दूद मिला कर एक पेस्ट बनाना है और इस पेस्ट को अपने चेहरे पर लगाना है याद रखे कि इसे आपको अपने गर्दन पर भी लगाना है और इसे लगाने के 25 मिनट तक इसे रह नहीं दे इसके बाद जब यह हलका सूख जाए तो हलके हाथों से स्क्रब करें और इसे उतार दें इसके बाद फेस को नॉर्मल वाटर से वाश कर ले इसका यूज आपको हपते में 5 दिन करते हैं अगर तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है अगर आपके स्किन सेंसिटीव है तो आपको स्क्रब नहीं करना है आपको सिर्फ पानी की मदद से फेस को वाश कर लेना है मैदा और आटा एक ऐसा इंग्रिडियंट है ज एंटियोक्सिडेंट पाया जाता है जो स्किन को टाइट बनाने का काम करता है और स्कीन में नमी बनाए रखता है तो कर लिजिए चुटी-चुटी सुपाई जिससे आप अपने चाहरे को बहुत ही सुन्दर और बेडाग मना सकते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी आज के वी